हेलो welcome दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शादी अनुदान योजना के बारे में। दोस्तों भारत सरकार के द्वारा ये योजना चलाई जा रही है और दोस्तों अलग अलग राज्यों में जो धनराशि है वो अलग अलग दी जाती है। दोस्तों कुछ राज्यों में ये धनराशि पचास हज़ार दी जाती है, दोस्तों कुछ राज्यों में ये धनराशि का इक्यावन हज़ार दी जाती है। तो दोस्तों डिपेंड करता है कि किस राज्य से आप आवेदन कर रहे हैं और किस राज्य में आप हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे शादी अनुदान योजना के बारे में पूरी जानकारी और दोस्तों किन लोगों को ये मिलेगा पैसा वो सब साइटेड जानेंगे। दोस्तों कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे जो आपके आते रहते हैं, जैसे कौन आवेदन कर सकता है, आवेदन कैसे करें, किस जाति के लिए है, डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे, उम्र सीमा क्या है, प्रिंट आउट कहाँ जमा करना होगा और पैसा कब मिलेगा। तो दोस्तों ये जो सारे क्वेश्चंस हैं इन क्वेश्चंस के बारे में हम बात करेंगे और जानेंगे कि किस तरीके से आप सारी प्रोसेस को कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो शुरू कर लेते हैं, सारी चीज़ों को समझते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कौन आवेदन कर सकता है। तो दोस्तों गरीबी रेखा से नीचे के जो लोग आते हैं वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। मतलब दोस्तों बीपीएल फैमिली के जो कार्ड बनते हैं आपने सुना होगा, दोस्तों बीपीएल फैमिली वाले इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आवेदन कैसे करें। तो दोस्तों आप क्या है ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों यदि आपको ऑनलाइन आवेदन करना नहीं आता तो आप क्या कर सकते हैं, कैफ़े में जा सकते हैं या कोई भी ऑनलाइन शॉप पे जा सकते हैं जो फॉर्म वगैरह को फिल कर रहे हों। तो दोस्तों वहाँ से भी आप क्या इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। और दोस्तों वहाँ पे आप बता दीजिएगा कि मुझे शादी अनुदान योजना का फॉर्म भरना है और दोस्तों जो भी वो डॉक्यूमेंट वगैरह मांगेंगे उनको आपको देना पड़ेगा और उसके द्वारा आप क्या फॉर्म फिल कर पाएंगे। दोस्तों क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे वो सब अभी हम वीडियो में देखते हैं। दोस्तों आगे हम बात कर लेते हैं कि किस जाति के लिए है। तो दोस्तों काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि किस जाति के लिए। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये सभी जातियों के लिए हैं, चाहे आप जनरल हो, चाहे आप ओबीसी हो, चाहे आप एससी हो, चाहे आप एसटी हो। क्योंकि दोस्तों गरीबी रेखा के नीचे कोई भी कैटेगरी हो, कोई भी इस श्रेणी में आ रहा है तो दोस्तों उनके लिए एप्लीकेबल है। ऐसा कोई कंपलसरी नहीं कि केवल एससी एसटी के लिए है, ये दोस्तों सभी के लिए है, चाहे आप जनरल हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे आप एससी हो, चाहे आप एसटी हो, दोस्तों सभी के लिए ये योजना है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो होता है आपका अकाउंट नंबर, क्योंकि दोस्तों जो भी धनराशि वगैरह आती है वो आपके अकाउंट में आ जाती है। दोस्तों अकाउंट नंबर देना बहुत ज़्यादा जरूरी आपके लिए हो जाता है। अब दोस्तों इसके बाद कुछ और डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे आईडी प्रूफ है, एड्रेस प्रूफ है। दोस्तों आपको आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ भी बहुत ज़रूरी देना है। और दोस्तों यदि कुछ डॉक्यूमेंट जो जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो उस समय अगर कुछ स्पेशल डॉक्यूमेंट मांगता है दोस्तों उस डॉक्यूमेंट को भी फिर आपको देना पड़ेगा। दोस्तों जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं दोस्तों उसमें क्या है, फॉर्म तभी सबमिट होगा जब आपने सारी डिटेल उसमें प्रोवाइड कर दी होगी। तो दोस्तों जो भी डिटेल वगैरह अगर कुछ एक्स्ट्रा मांगता है दोस्तों आप उसको भी डाल दीजिएगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं आगे शादी की उम्र सीमा क्या है। तो दोस्तों जैसा आपको पता है कि लड़कों की जो उम्र सीमा है वो 21 वर्ष है और दोस्तों लड़कियों की जो उम्र सीमा है वो 18 वर्ष है। तो दोस्तों इतनी जो एज है वो कम से कम बॉय और गर्ल की पूरी हो चुकी हो तभी आप इसके लिए क्या आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों लड़कों के लिए 21 वर्ष और दोस्तों लड़कियों के लिए 18 वर्ष। और दोस्तों आगे हम बात करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। दोस्तों जैसे इसका जो प्रिंट आउट है वो कहाँ जमा होगा। जैसे मान लीजिए ऑनलाइन फॉर्म भर लिया, अब इसका जो प्रिंट आउट होगा वो कहाँ जमा करना होगा जिससे कि आपको जो पैसा वगैरह धनराशि वो आपको मिल जाए। दोस्तों इस, इसका जो प्रिंट आउट वो जमा करना होगा आपको जिला कल्याण अधिकारी कार्यालय में। दोस्तों जब आप यहाँ सबमिट करेंगे ये प्रिंट आउट को, दोस्तों वो क्या करेंगे, आपको एक क्या रिसिप्ट देंगे जिसको आप रिसीविंग कह सकते हैं। दोस्तों उसको आप ले लीजिएगा जिससे कि आपका ये प्रूफ रहे कि हाँ आपने प्रिंट आउट वहाँ जमा किया है और आपके पास ये प्रूफ रहे कि हाँ आपने ये प्रिंट आउट जमा किया। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि पैसा कब मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे ही ऑफिस के द्वारा ये अप्रूवल मिल जाता है कि हाँ आपके सभी डॉक्यूमेंट सही हैं, तो दोस्तों अप्रूवल मिलने के बाद आपका जो पैसा है वो आपके खाते में भेज दिया जाता है। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर ये पॉइंट अगर आप ध्यान नहीं रखेंगे तो दोस्तों आपका क्या जो पैसा है वो फंस सकता है और आपका जो ये योजना में जो आप पार्टिसिपेट कर रहे थे कहीं ना कहीं कभी कभी क्या जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाता है, जिसके कारण काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम होती है। दोस्तों कुछ पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा। दोस्तों जैसे पहला पॉइंट है आपका इनकम सर्टिफिकेट। दोस्तों जो इनकम का सर्टिफिकेट है वो आपने सही तरीके से बनवाया हो और जो उसमें डिटेल वगैरह वो प्रॉपर तरीके से मेंशन हो। ऐसा ना हो कि आपने बहुत पुराना इनकम सर्टिफिकेट लगा दिया हो और आप उसी के माध्यम से क्या है चाह रहे हो कि आपको क्या है इस फॉर्म के लिए आप आवेदन कर दें और क्या आपको पैसा मिल जाए। तो दोस्तों लेटेस्ट जो भी आपका इनकम सर्टिफिकेट है उसको ही आप लगाएं। अब दोस्तों हम सेकंड पॉइंट की बात करेंगे कि एड्रेस प्रूफ और आईडी प्रूफ। तो दोस्तों जब भी आप कोई भी आईडी लगाते हैं दोस्तों उस पर जो एड्रेस है वो क्लियर मेंशन हो और दोस्तों जो आईडी है उस पर फोटो वगैरह का क्लियर मेंशन हो। अब दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है आपका, वो है आपका अकाउंट नंबर। दोस्तों जब भी आप अकाउंट की डिटेल दें दोस्तों प्रॉपर वे में सारी डिटेल क्लियर तरीके से दीजिए जिससे कि आपका जो पैसा है वो आपके पास आसानी से आ जाए। और दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम ऐसे वीडियोस आपके लिए क्या है अपने चैनल पर लाते रहते हैं। दोस्तों आपके लिए हम ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं। तो दोस्तों ऐसे वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके रखें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लीजिएगा, जिससे कि जब भी हम लेटेस्ट वीडियो लाएंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा उन लोगों तक जिनको इस योजना की ज़रूरत है। दोस्तों एक हमारा Facebook Page है Aaiye Gyan Badaye Online Learning Videos। दोस्तों इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और आप चाहें तो इसको फेसबुक पे भी सर्च कर सकते हैं Aaiye Gyan Badaye Online Learning Videos के नेम से। तो दोस्तों इस Facebook Page को अगर आप लाइक करते हैं तो दोस्तों जो भी हम ऐसे अपडेट्स होते हैं, ऐसी इन्फॉर्मेशन होते हैं तो दोस्तों हम अपने चैनल पे लाते रहते हैं। और दोस्तों इसका जो इमेज वगैरह होता है दोस्तों वो हम क्या है Facebook Page पे शेयर करते रहते हैं। दोस्तों इस Facebook Page को आप जरूर लाइक करके रखें और दोस्तों ऐसे वीडियोस पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।